अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिये और मेरे बेल आइकन को हिट करना मत बूलिये तो स्टार्ट करते हैं अज हम अपने नए वीडियो से वीडियो टाग इन ह्टेमल अगर हमें अपनी कोई भी वीडियो को अपने वेब पेच पर एंबेट करना है उसको इंसर्ट करना है तो हम वीडियो टाग को यूज करते हैं उसका टाग हमारा होता है वीडियो हमें पूरा नाम लिखना होता है दोनों एंगलो बैकेट के बीच में तो इसके क्या these are the attributes which are used in our video tag अलग-अलग attributes का अलग work है वो मैं आपको अपने example के साथ explain करूँगी autoplay, controls, height, loop, src, width, muted and poster इन सारे attributes का explanation में आपको अपने example की help से किसका क्या work है ये कैसे use होता है coding में वो मैं आपको explain करूँगी तो let us see the example, this is the example which I have already written for you मैंने एक example पहले से ही लिखकर रखा है यापर ये ऊपर का जो पार्ट है html से लेके body part तक ये मैंने आपको अपको अपने पुराने वीडियो में अलगी explain किया हुआ है अगर आपने मेरे पुराने वीडियो को भी तक नहीं देखा है तो आप मेरे description link में, description में देख सकते हैं मैंने वो सारे link share किया है तो हम start करते हैं video tag के साथ तो video tag हम लिखेंगे आप पर angular bracket में start करेंगे video word लिखेंगे because this is a tag name उसके बाद मैंने एक attribute लिया है width attribute चोकि मैंने आपको दिखाया था width attribute का मतलब होता है कि हम ये attribute हम जो video embed करना चाते हैं insert करना चाते हैं अपने page पर web page पर उसकी width कितनी आने चाहिए page पर और उसकी height ये एक और दूसरा attribute है और उसकी height कितनी होनी चाहिए इन दोनों values को हम pixel में देते हैं और इन दोनों values को pixel में कैसे लिखेंगे inside the inverted comma जैसे कि मैंने हाँ पर लिखा है वो pixels आपको कितना देना है that you can choose according to your requirement अब आता है हमारे पास third attribute जिसका नाम है autoplay autoplay हम मारा use होता है जब जो हमने video यहाँ पर insert किया है उस video को जैसे हमारा page load हो रहा है वेb page load हो रहा है उस web page के load होने के साथ ही without clicking on the play button without hitting on the play button हमारा video automatically start हो जाए हमें उसको play button click करने से पहले ही हमारा video page load होने के साथ ही play हो जाए तो यह autoplay attribute का काम यह है अगर मैं इसको यहाँ से हटा दूँगी तो वह भी मैं आपको दिखाऊंगी फिर कैसे हमारा video work करेगा दूसरा आता है हमारा controls controls attribute हमारा use होता है हमें हमारे videos के नीचे जो play button है pause button है, full screen का button है यह सारे options अगर हमें चाहिए वहाँ पर display होने चाहिए तो हमें controls लिखना होता है usually हमें चाहिए होता है क्योंकि हमें play और pause घुद करना होता है वीडियो को full screen में देखना होता है तो भी हमें उसके लिए एक button चाहिए तो उन सारे buttons को वहाँ पर display कराने के लिए हमें control attribute को use करना होता है Next आता है मेरा loop attribute loop attribute का काम होता है जब मेरा एक video एक बार पूरा display हो गया है तो वो जैसे ही खतम हो video तो automatically वो दुबारा से restart हो जाए और वो continuation में तब तक चलता है जब तक कि मैं अपने pause button को या stop button को हिट ना करूँ Next आता है मेरा muted muted का मतलब होता है कि जब मेरा page load हो वेb page load हो तो मेरा वीडियो जो चल रहा है वेb page पर वो उसमें आवाज ना है वो muted रहे automatically वो by default muted रहे उसमें कोई आवाज ना है जब तक कि हम अपने off speaker वाले button को वहाँ पर ना हिट कर दे तब तक कि मेरा वीडियो muted ही रहे by default mute रहने के लिए अपने वीडियो को वेb page पर हमें muted attribute का यहाँ पर यूज करना होता है इसको हम हटा देंगे तो क्या होगा वो भी मैं आपको दिखाऊंगी next आता है मेरा last attribute poster poster attribute का मतलब होता है जो भी वीडियो मैंने embed की है तो वुस वीडियो के start होने से पहले अगर आपने वीडियो start नहीं किया है तो उसका जो एक main screen है उस page पर क्या display होना चाहिए मैं चाहती हूँ कि एक photo display होती रहने चाहिए continuously जो की मेरे वीडियो से starting से पहले जैसे हम theme apply करते हैं हम अपने youtube के videos में आपके thumbnail apply करते हैं तो thumbnail की तरह ये काम करेगा हम कोई भी picture as a poster हम use कर सकते हैं और जो picture हम use करेंगे उस picture का हमें यहाँ पर path देना होगा path आपको जब मैंने image insert करना बताया था तो उसमें मैंने आपको समझाया था हमें कोई भी image insert करनी होती है तो उस image को हमने कहां से लिया है अपने computer में से उसका हमें पूरा path यहां पर describe करना होता है वो path कैसे copy paste करता है वो भी मैंने आपको अपने पुरा path यह मैंने पूरा path वहां से copy कर लिया और इसको हमें inverted comma में रखना है जरूर यह आपको हमेशा ध्यान रखना है और यह last angular bracket close करने है angular bracket और यह कोडिंग का यह पार्ट खतम होने के बीच में हमें यहां पर कोई space नहीं चोड़ना अब आते हम एक और अट्रिब्यूट जो कि बहुत इंपॉर्टन पार्ट है वीडियो टाग के सबसे इंपॉर्टन अट्रिब्यूट है src attribute इसको हम यहां पर एक source word लिखेंगे source means हम कहां से ले रहे हैं अपना वीडियो हम कौन सा वीडियो embed करना चाहते हैं अपने web page पर तो उसको हम कैसे लिखेंगे src attribute लिखेंगे जो कि आपने देखा होगा मैंने attributes में display किया है और उसकी क्या value होगी यह value मैंने उसकी लिए है यह मेरा वो पात है जो मैंने वीडियो को insert करना है मैंने एक dell tag नाम से एक वीडियो है मेरे desktop पर एक computer में उस computer में से मैंने इस पर insert करना है तो उसका पूरा पात यहां पर copy करेंगे यह video का नाम है .mp4 उसका extension है क्योंकि आपको पता है हमारे videos का normal extension .mp4 होता है इसको inverted comma में रखना है हमें उसके बाद यह type एक और attribute है जिसको हमें यहां पर लिखना है type attribute से क्या होगा यहां पर आपको पता चल जाएगा कि हम यहां पर video insert कर रहे हैं और video किस format में है mp4 तो यह वाला part आपको as it is ही लिखना है type is equal to inverted comma के अंदर video slash यह back slash हमें यहां पर यूसका नहीं आप ध्यान रखे हमेशा mp4 inverted comma close and the angular bracket now close यह मेरा coding वाला part फिनिश हो गया अब हमें अपने tags को close करना है यह हमारे container element है video को मैंने tag को यह close किया फिर last में html tag को close किया अब हम इस फाइल को save करेंगे save करना सबको आता है ctrl plus s उसके बाद मैं आप अपनी फाइल का नाम लिखूँगी तो मैंने अपनी फाइल का नाम लिखा है video one dot html extension हम जरूर देते हैं क्योंकि यह हमारी html फाइल है उसको denote करने के लिए desktop पर मैं इसको save करूँगी save अब हम आते हैं अपने desktop पर और देखते हैं कि मेरा video कैसे चलेगा यह मेरा फाइल आ गया है यहापट video one इसको मैं double click करके open करती हूँ जो वीडियो मैंने आप पर insert किया है वह आपको यहाँ पर display हो रहा है जा मैं इस वीडियो के पर अपने mouse pointer को लेकर जाते हूँ आ तो आप देखेंगे यहाँ पर वो controls का attribute का जो मेरा काम था वो यह काम था कि यहाँ पर यह सारे buttons आपको display हो जाएंगे यह play और pause का यह आपकी timing आ रही है यह आपका muted है यह muted वाले attribute की वज़े से यह already muted है by default जब तक मैं इसको hit नहीं करूँगी अन्यूत नहीं होगा यह मेरा है button इसको मैं click करूँगी तो मैं full screen हो जाएगा मेरा यह video और अगर मैं इसको click करूँगी तो आपने देखा होगा इसको click करने से आपका option आजाता पिंचर in picture आपने अपने phone में भी देखा होगा यह छोट मेरा सीख बार है जैसे कि मैं video को आगे पीछे forward और backward कर सकती है अब मैं loop attribute का काम दिखाती हूं आपको loop attribute के लिए मुझे इस video को last तक ले जाना होगा जैसे कि मेरा video finish होगा automatically दुबारा से replay हो जाएगा हम देखते हैं कैसे होगा अब ही मैंने इसको unmute कर दिया इसको click करके यह देखे मेरा video automatically दुबारा से play होने लगा क्योंकि मैंने आपर loop attribute पी apply किया है अब वापिस हम चलते हैं अपने coding part पर उस पर मैं आपको दिखाती हूं इसको मैं भी pause कर देती हूं अब मैं यहाप पर इसको autoplay को remove कर देती हूं इस attribute को इसको save करेंगे हमार बार वापस से जाते हैं अपने spark पर इसको मैं refresh करोंगे यहापर reload करोंगे page को अब देखे मेरा video automatically play नहीं हुआ क्योंकि हमने autoplay attribute को यहाँ से remove कर दिया है ठीक है autoplay attribute का काम यही होता है कि page load होते ही video अपने आप start हो जाता है अब मैंने autoplay attribute नहीं लगाया है तो मेरा यह page यह video automatically start नहीं हुआ है जब तक कि मैं play button hit नहीं करोंगे मेरा video start नहीं होगा और आपने देखा होगा है आप पोस्टर भी आपका display हो रहा है दुबारास हमी reload करके दिखाते हूं इस page को यह देखे यह मैंने एक poster apply किया है learning video tag in a screen में यह मेरी video का पार्ट नहीं है यह मैंने poster apply किया था तो यह poster attribute का ज